भारतिय टीम के पूर्फ स्पिनर हर्बजन सिंग ने एक हालिया इंटर्व्यू में कई चौकाने वाले खुलासे किये हैं। इसके अलावा उन्होंने पूर्फ कप्तान महिंदर सिंग धोनी पर गंभीर आरोब भी लगाया है। पिछले दिनों हर्बजन ने क्रिकिट के सभी फॉर्मैट से सन्यास लेने का ऐलान किया था। इसके बाद भी लगातार कई मुद्दों को लेकर अपनी बेवाक राय जाहिर कर रहे हैं। इस कड़ी में उन्होंने टीम इंडिया से बाहर किये जाने पर धोनी के रेस्पॉंस को लेकर बड़ी बात कही है। हर्बजन के इस खुलासे को लेकर क्रिकिट जगत में चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है। क्या बोले हर्बजन सिंग। एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में हर्बजन सिंग ने बताया कि अच्छा प्रजर्शन करने के बावजूद उन्हें टीम इंडिया से बिना कारण बताय बाहर कर दिया गया। अगर वो भारत के लिए कुछ साल क्रिकेट और खेलते तो कई अनोखियों प्लबधियां हासिल कर सकते थे। हर्बजन ने बताया कि सबसे हरानी वाली बात ये रही कि जब उन्होंने टीम से बाहर होने को लेकर तदकालीन कप्तान महिंदर सिंग धोनी से बात की तो उन्होंने कोई रेस्पॉंस नहीं दिया। इसके बाद उन्होंने इस मामले को वहीं खत्म करने का फैसला किया हरबजन सिंग ने कहा कि उन्होंने 31 साल के उम्र में अपना 400 वाट टेस्ट विकेट लिया था अगर उन्हें अगले 8-9 साल तक खेलने का मौका मिलता तो वो करीब 100 विकेट्स और ले सकते थे हलनकि उसके बाद उन्हें टीम में मौका नहीं दिया गया हरबजन ने कहा कि भारती टीम से बाहर होने का कारण उन्हें आज तक समझ नहीं आया आखिर किसको उनके टीम में रहने से दिक्कत थी ये आज भी उनके लिए बड़ा सवाल है फिलाल अभी के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें